थर्ड फेज का चुनाव शुरू होने वाला है असाम में धूबरी, गोहाथपी, कोक्राज़ार और बरपेटा कंसिटूरिशन में इलेक्शन होने वाला है दील इनिमेटिशन के बाद जो धूबरी और बरपेटा कंसिटूरिशन है जो मेन मुद्ध है इस बार के लिए पहले वाला है जहां पर बरपेटा एक ज्यागा है जहां पर सत्र आसाम का जो जितना भी यहां पर सत्र से यहां पर काफी हिंदू का काफी वोट बेंक क्या करता था पर काफी dominant क्या करते थे जितना भी minority voters अभी धूबी में घूच चुके हैं, तो अभी बरपेता के लिए BGP क्या काफी एक important role play कर रहे हैं, काफी वहाँ पे election क्या campaigning कर रहे हैं, इस साइड में जो धूबी कॉंचिरे से हैं, यहाँ से AIRF ची बड़ोदीर आरजमल खेल रहे है minority areas काफी घुच चुक है, इसलिए बड़ोदीर आरजमल जी को काफी वहाँ पे साहता मिल सकता है, ऐसे हम लोग जान सकते हैं, अर लास में अब हम लोग आते हैं, कोक्राजर के लिए, कोक्राजर ऐसा जगह है, जहाँ पे BTR, Borderland territory area है, BTR accord होने के बाद, जो BGP government ने किया है, कि peace and stability काफी आया है इस एरिया में, तो काफी BGP invest कर रहे है, जो BTR area है, जो कोक्राजर consistency है, वहाँ पे काफी invest कर रहे है, क्योंकि BGP government ने काफी किया है, और उनका जो allies है, UPPL, UPPL candidate को वहाँ पे place किया गया है, BGP काफी confident है, जो कोक्राजर सीथ है, वहाँ पे काफी confident है, तो हम लोग के ये भी देखना होगा, जो बरपेता consistency है, वहाँ पे जो 17 लेंटा काफी encroachment हुआ था, तो अभी BGP government encroachment के लिए काफी मुद्दा उथार रहे है, Congress भी, Congress भी ये मुद्दा काफी vocal है, इस मुद्दे के उपर, और लास्ट में हम लोग आते है, जो गौहाटी consistency है काफी development आया है, business in case of business का काफी development देख सकते है, तो में जो गौहाटी और धूबरी जो काफी tight fight होगा, ऐसा मानना है, पर CMB ये बार-बार बोलते है कि जो धूबरी consistency है, जो BGP के प्राइम फोकस है, और धूबरी consistency में है नहीं अभी के लिए, क्यों हो minority area है, पर फिलाली, ब साम का, हिमांता बिशा सर्मा का जो गर्मेंट है, काफी मादरा सा, काफी मादरा सा, कनवर्ड होके regular school बना गया था, तो अभी ये मुद्दा काफी धूबरी consistency के लिए important है, और जो last में हम लोग, जो young voters है, जो गौहाटी का जितना भी young voters है, अभी जो local मुद्दा के उपर, नहीं करते हैं, पर national मुद्दा जिससे freedom of speech के उपर, वो लोग वोट कर सकेगे, काफी young voters अभी सामील हुआ है, गौहाटी consistency में, तो third phase में हम लोग का prime focus होगा, धूबरी के उपर prime focus होगा, बरपेटा के उपर prime focus होगा, और young voters के लिए, जो गौहाटी consistency है, और काफी यहाँ प झाल